आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं आर्मी की यूनिफॉर्म में बदलाव के बारे में। तो इस शॉर्ट वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें, इंपॉर्टेंट चीज़ें इसके बारे में बताऊंगा। जैसे कि आप लोग सभी जानते हैं या आप सोशल मीडिया में भी देख रहे होंगे कमेंट्स में कि जो पुरानी यूनिफॉर्म है उससे लोगों की भावनाएं भी जुड़ी हुई हैं और इसे बदलाव नहीं किया जाना चाहिए। लेकिन हर टाइम पे हर देश की आर्मी अपनी जो यूनिफॉर्म है उसमें बदलाव करती है या उसे एक बेटर पोजीशन पर ले जाने की कोशिश करती है। तो हम उन्हीं चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि किस तरह का मटेरियल यूज किया जा रहा है, कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और एग्जाम बेस्ड जो करंट अफेयर में पूछी जाती हैं वो चीज़ें, कौन सी चीज़ें आप लोगों को याद रखनी है या कौन सी चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए। अब क्वेश्चन आता है कि why does an army's uniform matter, कि आर्मी के जो यूनिफॉर्म है वो उसको वो क्या मैटर करती है और how is the new uniform different from army's old uniform. जो पुरानी यूनिफॉर्म है उससे नए में क्या बदलाव होगा या क्या चीज़ें बदली जाएंगी। अब आप देख सकते हैं कि ये आपकी पुरानी यूनिफॉर्म है और हर यूनिफॉर्म में कैमफ्लाज करना एक इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है। अगला क्वेश्चन दिमाग में आएगी कि लास्ट जो क्वेश्चन है वो are all uniforms of the army changing, कि जितने आर्मी के हर विंग्स हैं उनमें सभी में चेंज क्या ये किया जाएगा। तो अब हम जाके देखते हैं कि इसमें कुछ चीज़ें जो बदलाव हैं और किस तरह से किए जा रहे हैं। तो पहली चीज़ तो ये है कि हमारे पास जो आ, पुराना जो कलर है वो आप लोग देख सकते हैं कि olive green and earthen shade, ये हमारा क्या है अभी भी इसमें रहेगा, लेकिन जो पैटर्न होगा अब वो डिजिटल हो जाएगा। तो जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है आप लोगों का कि ये जो पैटर्न है वो क्या होगा, अब डिजिटल होगा, न्यू। तो सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो यही है। और जो डिज़ाइन की गई है, जो ये पूरा आर्मी का आर्मी की यूनिफॉर्म है उसे किया गया है, वो किया गया है कि वो सारी जगह के लिए ऑपरेशनल होगी, ऑपरेशनल कंडीशंस के लिए यूज की जाएगी, चाहे डेजर्ट्स हो, हाई अल्टीट्यूड्स एरिया में हो, चाहे जंगल्स और प्लेन्स हो। इसमें जो फैब्रिक की हम बात करें कि पहला जो आर्मी का ये था और अब जो आर्मी की यूनिफॉर्म नई होगी वो इस तरह की होगी। इसमें जो फैब्रिक होगा, पहले हैवी फैब्रिक यूज किया जाता था, लेकिन अब लाइटर, उससे ज़्यादा इस यूनिफॉर्म से ज़्यादा लाइट, हल्का जो फैब्रिक है उसे यूज़ किया जाएगा। थोड़ा वो ज़्यादा स्टर्डी होगा, मीन्स मजबूत होगा पिछले वाले यूनिफॉर्म की तुलना में, और मोर ब्रीदेबल, और अच्छा उसमें आदमी ब्रीद कर सकता है, उसे यूज़ बहुत अच्छे से यूज किया जा सकता है। मीन्स जब इस यूनिफॉर्म और इस यूनिफॉर्म का कंपैरिजन किया जाएगा तो जो न्यू यूनिफॉर्म है उसे ये बताया जा रहा है कि वो ज़्यादा बेटर उसे पहनने पर फील होगा जो उसे पहनेगा। More suitable for different terrains, और अलग-अलग टेरेंस के लिए अलग-अलग जो स्थितियां हैं उसके लिए क्या होगा, अलग-अलग हाई अल्टीट्यूड्स एरिया हो, चाहे डेजर्ट्स हों, जंगल्स हों, सभी के लिए क्या है जो नया है, क्योंकि हर जो न्यू नई चीज़ आती है या न्यू यूनिफॉर्म होती है उस पर ज़्यादा रिसर्च किया जाता है।
इसमें जो इम्पोर्टेंट है, जो क्वेश्चन बन के आ सकता है आपके एग्जाम्स में, वो है कि कॉटन टू पॉलिस्टर रेशो वो कितना है, ये आपको बहुत ज़्यादा याद रखना है। ये ज़रूर आप लोगों को पूछा जाएगा अगर कोई भी नेक्स्ट आपका एग्जाम हो तो। सेवेंटी रेशो थर्टी का इसमें रेशो होगा, कॉटन टू पॉलिस्टर रेशो। तो दो चीज़ें हैं, कॉटन और पॉलिस्टर, तो उनका रेशो कितना रखा गया है, सेवेंटी और थर्टी, ये आप लोगों को याद रखना है। और दूसरी चीज़ कि ये क्यों करना है, तो क्विकर टू ड्राई, अगर हम बात करें कि ये सेवन, सेवेंटी थर्टी का रेशियो रखा गया है, क्यों रखा गया है, तो ये आपका है जल्दी ये सूखेगा and more comfortable to wear in humid and hot condition. दोनों, चाहे ह्यूमिड कंडीशन हो चाहे हॉट कंडीशन हो, दोनों में इसे पहनने में क्या होगा, आसानी होगी। सो, और एक और चीज़ है, क्योंकि जो पुराना जो पैटर्न है ये मार्केट में बहुत इजीली अवेलेबल है, हर आर्मी के बहुत सारे शेड होते हैं, तो कहीं ना कहीं जो आर्मी पर्सनल होते हैं उन्हें एक अलग उनका रैंक है, एक अलग उनका दर्जा है, तो उन इस वजह से भी इस आर्मी की जो यूनिफॉर्म है, ये ये वाली यूनिफॉर्म क्या था कि ये हमने जिस तरह से आप लोगों को दिखाया कि आर्मी के जो शेड्स थे, ये वाले शेड्स आप देख सकते हैं, तो ये शेड्स का कपड़ा आपको क्या करे आर्मी, ये जो पुरानी आर्मी की शेड का कपड़ा है ये इजीली आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। लेकिन जो नई नया शेड आएगा या कोई भी आर्मी क्या करती है नए शेड को लेके आती है, तो उसमें क्या होता है कि ये इजीली अभी अवेलेबल नहीं होगा मार्केट में, और आर्मी के लिए अलग-अलग टाइप के क्या किए जाएंगे, मीन्स चाहे हम कहें कि साइज़ के अलग-अलग साइज़ के क्या किए जाएंगे, यूनिफॉर्म लाई जाएंगी और उन्हीं से आर्मी इसको उनको प्रोवाइड करवाया जाएगा। सो होपफुली कि इस इंफॉर्मेशन से आपको फ़ायदा होगा। आप एटलीस्ट जो शॉर्ट में अगर मैं आप लोगों को कहूँ तो ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों को यहाँ पर आ, लिख लेनी है और इसे अपना नोट्स बना लेने हैं। अगली जो आ, कोई भी एग्ज़ाम होगा, नेक्स्ट अपकमिंग जो भी एग्ज़ाम आ रहे हैं उनमें आपको ये बहुत हेल्प करेगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, all the best.